तो व्यूवर्स हम जा रहे हैं अभी डेश्चू सीसू में अपना समानों रखके फ्रेश होके हम निकल गए हैं केलांग हम पहुच गए हैं गाड़ी वहां खड़ी है यह लास्ट पेट्रोल पंप पेट्रोल यहां से डलवा लिया हमने पेट्रोल था पर मैंने फिर भी आप लोग आते हो किसी और स्टेट में जाते हो पूंटे फिर ने यार और यहां पूड़ा और यार नहीं बिल्कुल भी नहीं पूड़ा यार करना ही क्यों आप अपनी गाड़ी से आते हो पाइक से आते हो तो एक साथ में एक अलग से ना बैग रखा को बैग में आपने आपने खाना खाना है जो भी आपने रैपर यूस किया है उसको बैग में रख लो और कहीं पर दस्मिन देखे वाँ करो यहां पर पूरा कच्रा फैलाने से ना हमें ही प्रॉब्लम होगी अब मैं हाँ कड़ा हूं ताइम नफ्स बना रहो पना और मैं जिस नीचे नजर मार पूरा कूरा मतलब हर एक जुम्हें तो इस ने पर दिखेगा वर साथ में यह सारा कच्रा हम कभी नहीं समझ सकते और सब्सक्राइब अपनी इस जनरेशन को समझना पड़ेगा क्योंकि अगर हमने हम अभी नहीं समझे ना कुआने वाली जनरेशन ना यह ब्यूटी नहीं क्योंकि जब तक कुछ बचेगा ही नहीं हर जेंगा कूड़े के पाड़ हर जेंगा कच्रे के पाड़ रही है प्लीज एक रिक्वेस्ट है में तरफ से कभी भी आओ ऐसे जनरे तो कूड़ा कच्रा मत करो सवच भारत अभिहान को चलाओ और अपने अपने साथ साथ अपने आजू बाजू जहां भी कोड़ा देखिए उसको उनको मना करो कि भाई मत कर तो अभी हम जाए जिसपा तो अभी हम है के लॉंग में हम डार्चु तक गए थे वहाँ पे डार्चु के बाद सब बंद है तो वहाँ से जो फोर्स थी तो उन्होंने उनको बोला कि भाई है तो यह मनेश्ट्री और इसकी जो हिस्ट्री है उसका एक फोटो आरी होगी आपर खई तो आप लेख सकते हो काफी पुरानी है मुझे तो बहुत अच्छा लगा बहुत पीस्फूल है असे लग रहा है कि घंटा है बहर जो बट बैट नहीं सकते क्योंकि सुरज धल रहा पड़ेगी में रखो यहां से आप लोग दिख सकते हो तो मैं सोच रहा हूं कि जितनी जल्दी हो नीचे नीचे उतरा जाए क्योंकि अंधेरा हुआ तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी वैसे बहुत अच्छा था अगर कभी इस तरह पाऊ तो यहां पर ज़रूर आना क्या अगर आपको मनेश्ट्री जाना है तो यहां से 5 किलमेटर गारास्ता यहां से जादा प्रॉब्लम हो काई जैसे कि मैं आपटा ओफ्रोडिंग है इतना कुछ प्रॉब्लम होगा नी गारी थोड़ी घंदी हो जाएग पर क्या चलता है इतना चलता है अच्छी मनेस्ट्री ह हिस्ट्री भी जानने को मिलेगी थोड़ी तो वह भी आप जाके देख सकते हूं तो अब हम जा रहे हैं वापस सीशू अभी हम सीशू में स्नो पॉइंट है एक सीशू वाटरफॉल में वहां पर हम आया है काफी अमेजिंग जगह है ये और हमारा जो जॉसल था वो वहां है वह जेसी भी दिख रही है कौन बिल्कुल वहां पर तुम्हा से नीचे की तरफ एक रास्ता जाता है यहां पर अपनी गाड़े पार्क कर सकते हो मेरी गाड़ी वहां खड़ी है और यह पूरा मतलब यहां पर पार्किंग होती है अहली बैड है काफे सारी वैंस हैं यहां लाप खाना गा सकते हो और रिवर है और वाटरफोल है अब ही हम थोड़ा आगे तक जाने की बज़त जाए किसे जाए कल तक तो मैंने यहां जगया देखी थी आज में कुछ जगया देखने है तो कल तो मैंने पर पूल देखा था एक लोग वहां तक जा रहे थे तो आगे यहां पे हमने थोड़ी को फोड़ी किचिए अब दो बिजली महादेव के आर चैय पानी पीके यहांसे निकल जाएंगे मनाली के तरफ वह मिलता है मनाली में अविजली महादेव यह कुल्लू से थोड़ा आगे है उज़्य का लिप फिलायोर के नीचे से इक रश्टा जाता है बीजली जातार महादेव के अपर तो उस रास्टे पर आप आ सकते हो वीडियो जैसे आप वीडियो में देख रहे हो रास्ता थोड़ा खराब है यह बट काम चल रहे हैं होपसो थोगे टाइम बाद यह रास्ता बन जाएगा बट एक बड़ आप उपर आ गए मनाली गुंतार कुलू इस सब दिखता है और तो और सुलांग बेली वो जो सीजु के पाड़ है वो भी यहां से दिखते हैं यह देखा हो एक सके हम बहुत उपर है बहुत उपर है बिल्कुल टॉप पर है यह जो मंदिर है पादेव का बहुत टॉप पर है शिवानी स्टोरी बता आपको इसकी पिजली इत्रिया हां पर हर 12-7 मेर पर शिवलि हम इसलिए बिजली मादे भी रख दिया तो जो हमार हमार साथ गाइड है उसनी जोंको बताया है क्या पता वैसी होता हूँ आदत नहीं है इसलिए साथ फूल रही है और सुबह से गाड़ी चला-चला के और अची तरह कुछ खाय भी नहीं तो इतनी अनरजी में नहीं है पर दिरे दिरे चलेंगे कोई प्रॉल्लम नहीं है और जैसे हम उपर आते गाड़ी से तो इस सीड़ी आ है पेड़ पार्किंगे नीचे सोर पर लगते है अपनी गाड़ी पार्किंग करके आओ इन सीड़ीयों से उपर जाओ कि महादेव के मंदिर है आप बिल्कुल टॉप पे रहते हैं चाहिए आप केदर ना चले जाओ बिजनी महादेव आजाओ और भी बहुत सारे मंदिर है अर जेंगा टॉप पे है मादे भैई सबसे उपर तो सबसे उपर ही रहेंगे मैं तो पहली बार आ रहा है श्रीवानी के कहने पर और आज देखते हैं यहाँ पर खहीं अगर कोई होमस्टे मिल गया तो यहीं रुख जाएंगे वरना बीचे कुलू या भुंतार में रुकेंगे क्विकल हमें जाना ह है तृतन इसलिए यहां से चितना जल्ली उसो की निकले सो एक घंटे बाद विरीज्ट अन्दे टॉप विरीज्ट विजली भादेव हालत इतनी बुरी नहीं है जितनी बुरी शिवानी की है बता रहूं बता रहूं सिंपती गेंग करवावर को क्योंकि शिवानी की तवित खराब है उसका नाग बंदे इसलिए और मेरा क्या है यह भाई मोटा हो गए थोड़ा अब भाई दिली जाके पतला है सब्सक्राइब करें तो बिल्कुल पाड़ो की चौटी पर है और यहां से 360 व्यू देख सकते हूं यह एंचे बिजली महादेव की 360 व्यू पीछे इमालनेंड रेंज तक वह आपका यह दिख रहा है हम आपने पीछे के पार बनाने यह तो तरौफ चार हो पतब 360 व्यू है अगर मनाली आप आ रहे हो तो बिजली महादेव तो आप ट्रैकिंग करो थोड़ी सी ट्रैकिंग है मतलब इतनी मुश्किल नी है सीडिया बनाई हुई है बट थोड़ा मैं फिट हूँ शीवानी की थोड़ी तवित कराब थी तो में थोड़ा टाइम लगा वैस तो नहीं मंदिर में मत्था टेको तो आदे घंटा विवल सोब पीस सो भी मंदिर अंदर जा रहे हैं मंदिर में आपको दिखाते हैं एक से कुछिंद और यह हम जारे मंदर में जाते हैं कि यहां पर बारा साल में एक बार विजली गिरती है और तहां पर पढ़ेंगे कहीं पर कुछ लिए खाऊगा तो सच में मुझे इसलिए पार पसंद है सुकून है ना कहीं पर नहीं कहीं पर भी नहीं तो हमने मंदिर में कर लिया है दर्शन अब थोड़ा यहां पे व्यू कानन ले रहे मैं और शिवानी और सब्से को ठीकलती करिया है मैं कोई चैकिट लेकर नहीं आया बस यह थोड़ा स अब आप यह थी तेज ज़र रही है कि अबस दिन मजा आगा जो व्यू ना शिवानी बताना व्यू मतलब मैं बताने सकता और यह चीज अगर आपको देखनी है तो खुद यहां हम अबरेगा मैं बस आपको दिखा सकता हूं कि कितना अचा व्यू है यह वी सच में देखने जाने कुल मुदा आपको अबस सपर आपके सिफ यहां पर आपया है और पोश आपको आपड़ी और यह हर चालगी है तो जाने पुर्ट इस आपको तर यह हर तो जो कि मेरे इंस्ट्राग्राम पर देख सकते हो अगरे इस आगर मेरे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लेकिए राइट जिए देखो बहुत अच्छा भूमन रहा है श्राइट ठड़ लग रहे हैं बट आप लोग के लिए बना रहा है सिर्फ आप लोग के लिए